लखीनपूर खेरी में जिन परिवारों को जिन परिवारों के सद्यस्यों को खुछला गया था उनके हम घर गए और उनसे बाचीट करने के बाद उन्होंने हमें बताया कि वो दो चीज़े चाहते हैं पहली चीज़ वो नियाए चाहते हैं वो चाहते हैं कि जिस व्यक्ति ने ये हत्या की है उसको सजा मिले और उन्होंने ये भी कहा कि जिस व्यक्ति ने हत्या की है उस व्यक्ति के पिता हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर है हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर है और इसी लिए जब तक व्यक्ति मिनिस्टर है तब तक सही जाँच और नियाए नहीं मिल सकता है ये बात हमने हिंदुस्तान के राष्ट्रपती जी को बताई और हमने उन से कहा कि देखिये ये सिरफ इन परिवानों की आवाज नहीं है ये हिंदुस्तान के हर किसान की आवाज है उस आवाज को कुछला जा रहा है दबाया जा रहा है और इस व्यक्ति ने हत्या से पहले पेश के सामने कहा है कि अगर सुधर हो गए नहीं तो मैं सुधार दूँगा मतलब किसानों को धंकी दी और फिर उस धंकी पर अक्षिन लिया और किसानों को मारा तो आपने राश्टरपती जी से काया कि देखिये जब तक ये व्यक्ति मंत्री है तब तक न्याय नहीं मिल सकता है इस मंत्री को हटा देना चाहिए और सुप्रीम कौट के दो सितिंग जजिश की इंक्वाइरी होनी चाहिए और जिनोंने भी ये फट्या की है मुर्डर किय है उनको सजा मिलनी चाहिए हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सबस्क्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद